ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, आज की वीडियो में प्रस्तुत है विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक जीव जंतुओं के संरक्षण से संबंधित महत्वपूर्ण परियोजनाएँ। इसमें हम भारत में विभिन्न जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए संचालित की जाने वाली विभिन्न परियोजनाओं, उनके प्रारंभ वर्ष कहाँ से प्रारंभ की गई और इसके अलावा परीक्षाओं की दृष्टि से इन परियोजनाओं के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण तथ्य बनेंगे उनको कवर करेंगे। तो सबसे पहले आइए जो जीव जंतुओं के संरक्षण से संबंधित परियोजनाएँ चलाई गई हैं उनके प्रारंभ होने के वर्ष के बारे में जान लेते हैं। उसके बाद एक एक करके हम थोड़ा-थोड़ा डिटेल में इनके बारे में जानेंगे। सबसे पहली परियोजना जो है वो प्रोजेक्ट टाइगर है। 1973 में 1 अप्रैल 1973 को प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था। प्रोजेक्ट एलिफेंट या प्रोजेक्ट हाथी परियोजना ये फरवरी उन्नीस सौ बानवे में शुरू किया गया था। माइक, माइक जो है ये हाथियों की अवैध हत्या की निगरानी कार्यक्रम है, यानी monitoring of illegal killing of elephants. तो ये माइक जो कार्यक्रम है 2003 में शुरू किया गया था। गिद्ध संरक्षण परियोजना वर्ष 2006 में। इसके अलावा हंगुल परियोजना के बारे में जान लीजिए। हंगुल परियोजना वर्ष 1970 में शुरू किया गया था। कस्तूरी मृग परियोजना का प्रारंभ 1970 के दशक में किया गया। कछुआ संरक्षण परियोजना 1975 में, गैंडा परियोजना 1987 में, 1986, अ, 1987 में गैंडा परियोजना शुरू किया गया। इसी के, अ, तहत देखिए मगरमच्छ के संरक्षण से संबंधित जो महत्वपूर्ण परियोजना है मगरमच्छ संरक्षण परियोजना 1975 में, हिम तेंदुआ परियोजना ये वर्ष 2009 में, प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, देखिए ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है ये इसके संरक्षण के लिए ये परियोजना वर्ष 2013 में शुरू की गई थी। लाल पांडा परियोजना उन्नीस सौ छियानवे में और मणिपुर थामिन मृग परियोजना की शुरुआत 1977 में की गई थी। अब आइए इन परियोजनाओं के बारे में थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। बहुत ज़्यादा बहुत विस्तार में नहीं, लेकिन जो परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण तथ्य हैं हम उनको कवर करेंगे। तो सबसे पहला जो है हमारा प्रोजेक्ट टाइगर है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं प्रोजेक्ट टाइगर। प्रोजेक्ट टाइगर हमने वर्ष बता दिया कि 1 अप्रैल 1973 को प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था। दोस्तों, इसका प्रारंभ 1 अप्रैल 1973 को भारत सरकार द्वारा जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, आप देखिए देखिए जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, Jim Corbett national park Uttarakhand में इसकी शुरुआत की गई थी। और आप जान लीजिए नैनीताल उत्तराखंड जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान से इसकी शुरुआत की गई थी। और प्रोजेक्ट टाइगर जो इसका नोडल मंत्रालय है, संबंधित मंत्रालय है, पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है। और आप जान लीजिए कि भारत में कुल बाघ राज्य की संख्या 18 है और भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ यानी टाइगर है। दूसरा दूसरा अब हम जानेंगे प्रोजेक्ट एलिफेंट के बारे में। देखिए, प्रोजेक्ट एलिफेंट हाथियों के संरक्षण के लिए बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण परियोजना है प्रोजेक्ट एलिफेंट और इसकी शुरुआत फरवरी उन्नीस सौ बानवे, फेब 1992 में शुरू की गई थी। और दोस्तों आप जान लीजिए एक और महत्वपूर्ण प्रश्न कि प्रोजेक्ट एलिफेंट जो है ये पहली बार फरवरी उन्नीस सौ बानवे में सिंहभूम हाथी रिजर्व, यहाँ पे मैं नोट कर दे रहा हूँ, सिंहभूम हाथी रिजर्व ये कहाँ पर स्थित है? तो याद रखिएगा सिंहभूम हाथी रिजर्व ये आपका झारखंड राज्य में, झारखंड राज्य में स्थित है। यहाँ से प्रोजेक्ट एलिफेंट शुरू हुआ था और प्रोजेक्ट एलिफेंट पूर्णतः केंद्र पोषित योजना है। भारत के 16 राज्यों में ये संचालित है और इस योजना का उद्देश्य हाथियों और उनके पर्यावास का संरक्षण करना, मनुष्य और हाथी के बीच के संघर्ष को रोकना और बंदी हाथियों का कल्याण करना है। प्रोजेक्ट एलिफेंट के बाद आइए जानते हैं अब माइक। ये बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है माइक। माइक का फुल फॉर्म होता है monitoring of illegal killing of elephants. तो ये योजना वर्ष 2003 में शुरू की गई थी। याद रखिएगा वर्ष 2003 में साइट्स के द्वारा दक्षिण एशिया के देशों में माइक योजना शुरू की गई थी और इसका उद्देश्य जो है, आप ऐसे भी पूछ सकता है कि माइक योजना किससे संबंधित है, तो ये माइक योजना विशेष रूप से हाथियों के जो अवैध हत्या है उस प्रवृत्ति को रोकने के लिए, हाथियों के अवैध हत्या की प्रवृत्ति को रोकने के लिए, समय के साथ इन प्रवृत्तियों में क्या बदलाव आए हैं उनकी पहचान करने के लिए और इन बातों के मूल्यांकन करने के लिए कि इन बदलावों के पीछे साइट्स के निर्णयों की क्या भूमिका रही है, इसके संबंध में माइक योजना शुरू की गई थी। हाथियों की अवैध हत्या की निगरानी का कार्यक्रम था ये।
चलिए अगली महत्वपूर्ण योजना है गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट। दोस्तों गिद्ध संरक्षण, तो यहाँ पर मैं नोट कर दे रहा हूँ, गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट ये बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है और गिद्ध प्रकृति के मेहतर या सफाई कर्मी कहे जाते हैं और ये परियोजना 2006 में शुरू की गई थी। तो याद रखिएगा गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट जो है ये वर्ष 2006 में हरियाणा वन विभाग और बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के बीच गिद्धों के संरक्षण के लिए समझौता हुआ और इसी के तहत याद रखिएगा दोस्तों, हरियाणा के पिंजौर में, हरियाणा में एक जगह है पिंजौर, यहाँ पर देश का पहला गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र खोला गया था। आप जानते हैं गिद्धों की संख्या बहुत कम हो गई है, ये विलुप्त होने के कगार पर हैं। कुछ प्रकार के रसायन जो है इसके लिए जिम्मेदार हैं इनके खात्मे के लिए या इनके समाप्ति के कारणों में। तो याद रखिएगा पिंजौर हरियाणा में देश का पहला गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र खोला गया। और दोस्तों जूनागढ़, भोपाल, हैदराबाद और भुवनेश्वर में गिद्ध संरक्षण परियोजना की शुरुआत हुई थी। एशिया से समाप्त हो रहे गिद्धों के संरक्षण के लिए एक और कार्यक्रम सेव, देखिए सेव कार्यक्रम शुरू किया गया था, saving Asia's vultures from extinction. Save का फुल फॉर्म है saving Asia's vultures from extinction. तो ये एशिया से समाप्त हो रहे गिद्धों के संरक्षण के लिए ये परियोजना शुरू की गई थी। तो गिद्ध संरक्षण से संबंधित है सेव परियोजना, तो याद रखिएगा। और भारत का पहला जटायु, जटायु जिसको राजगिद्ध कहा जाता है, रेड हेडेड वल्चर, तो इसके संरक्षण और प्रजनन केंद्र गोरखपुर वन प्रभाग के अंतर्गत महाराजगंज जिले में स्थापित किया गया है। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ से आपको मिला है, भारत का पहला जटायु, जटायु जो है पौराणिक राम कथा में इनका वर्णन आता है कि इन्होंने सीता हरण के समय रावण से युद्ध किया था ताकि वो सीता को इस तरह से अपहृत करके न ले जा पाए। तो भारत का पहला जटायु संरक्षण और प्रजनन, प्रजनन केंद्र ये कहाँ पर खोला गया है? तो ये यूपी के महाराजगंज, महाराजगंज जिले में खोला गया है और यूपी स्पेशल खंड के लिए ये प्रश्न बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब आइए हांगुल परियोजना के बारे में जानते हैं। ये हमारे आज के टॉपिक में हांगुल परियोजना, हंगुल हंगुल परियोजना की शुरुआत दोस्तों कब की गई थी? तो अभी अभी हमने बताया है 1970 यानी 1970 में हंगुल परियोजना की शुरुआत जम्मू कश्मीर सरकार और इसने आईयूसीएन और डब्ल्यूडब्ल्यूएफ के साथ मिलकर ये परियोजना शुरू किया था। याद रखिएगा, हंगुल जो है जम्मू कश्मीर सरकार और आईयूसीएन यानी International Union for Conservation of Nature और डब्ल्यूडब्ल्यूएफ, तो यहाँ पर आईयूसीएन और डब्ल्यूडब्ल्यूएफ यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड और International Union for Conservation of Nature ये और जम्मू कश्मीर सरकार द्वारा ये परियोजना इनके साथ मिलकर शुरू की गई थी। और hangul Central Asian red deer प्रजाति का एक हिरण है, इसको कश्मीरी स्टैग भी कहा जाता है। और दोस्तों हंगुल जो है ये मुख्य रूप से जम्मू कश्मीर के दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में इसका संरक्षण किया जाता है। तो जब जो है हंगुल परियोजना 1970 में शुरू किया गया था। अब आइए कस्तूरी मृग परियोजना के बारे में जानते हैं। हमने अभी-अभी आपको याद करने के लिए भी बताया है, कस्तूरी मृग परियोजना इसकी शुरुआत कब हुई थी आपको बताना है। तो मस्क डियर प्रोजेक्ट या कस्तूरी मृग परियोजना की शुरुआत 1970 के दशक में, याद रखिएगा 1970 के दशक में उत्तराखंड राज्य से की गई थी। और कहाँ से? उत्तराखंड के केदारनाथ, उत्तराखंड के केदारनाथ अभ्यारण्य से दोस्तों याद रखिएगा ये कस्तूरी मृग परियोजना शुरू किया गया था 1970 के दशक में। केदारनाथ ये आईयूसीएन के सहयोग से कस्तूरी मृग परियोजना शुरू की गई थी। और जो है कस्तूरी मृग के लिए जो प्रसिद्ध अभ्यारण्य हैं उसमें शिकारी देवी अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश में है, बद्रीनाथ अभ्यारण्य उत्तराखंड में। और कस्तूरी के लिए आप जान लीजिए, कस्तूरी केवल दोस्तों नर मृग में ही पाई जाती है, नर मृग में ही पाई जाती है, मादा मृग में नहीं। और इस प्रकार के मृगों के संरक्षण के लिए ये परियोजना शुरू की गई थी। और कस्तूरी मृग मुख्यतः हिमाचल प्रदेश की चंबा घाटी से लेकर सिक्किम के हिमालयी क्षेत्र में ही पाए जाते हैं। तो कस्तूरी मृग परियोजना की शुरुआत 1970 के दशक में उत्तराखंड के केदारनाथ अभ्यारण्य से आईयूसीएन के सहयोग से किया गया था। अब आइए अगला, अगला जो परियोजना है महत्वपूर्ण जीव जंतुओं के संरक्षण की, वो है कछुआ संरक्षण।
कछुआ यानी टर्टल कंजर्वेशन प्रोजेक्ट। तो यहाँ पर मैं नोट कर दे रहा हूँ, कछुआ संरक्षण प्रोजेक्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है। वर्ष बताइए तो कछुआ संरक्षण परियोजना 1975 में सबसे पहले ओडिशा, याद रखिएगा ओडिशा में जो है केंद्रपाड़ा में जो भीतरकनिका जो है भीतरकनिका अभ्यारण्य है, भीतरकनिका अभ्यारण्य से ये कछुआ संरक्षण प्रोजेक्ट 1975 में शुरू किया गया था। और उड़ीसा के तटीय क्षेत्र में आप जानते हैं ओलिव रिडले समुद्री कछुए होते हैं, ये सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली कछुए की प्रजाति है। और ओडिशा में ओलिव रिडले के जो प्रमुख प्रजनन स्थल हैं उसमें आप देख सकते हैं कौन-कौन, गहिर माथा, ये ओलिव रिडले के प्रजनन का प्रमुख केंद्र हैं। रूसी कुलिया नदी, रूसी कुलिया नदी है, यहाँ से भी ओलिव रिडले कछुए जो है प्रजनन करते हैं। और एक देवी नदी, यहाँ पर भी जो ओलिव रिडले कछुए हैं उनका मुख्य प्रजनन स्थल है। तो याद रखिएगा दोस्तों, कछुआ संरक्षण परियोजना 1975 में उड़ीसा के भितरकनिका अभ्यारण्य से शुरू की गई थी। और ओडिशा में ओलिव रिडले के प्रमुख प्रजनन स्थल गाहिर माथा, ऋषिकुल्या नदी और देवी नदी हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगले प्रोजेक्ट के बारे में जानते हैं। तो ये है गैंडा परियोजना। गैंडा परियोजना बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप जानते हैं कि गैंडा परियोजना की शुरुआत 1987 में किया गया था। और दोस्तों ये परियोजना डब्ल्यू डब्ल्यू एफ India और अंतर्राष्ट्रीय राइनो फाउंडेशन के सहयोग से किया गया। और एक सींग वाले महान गैंडे, एक सींग, एक श्रृंग गैंडा, एक सींग वाले गैंडा कहाँ पाए जाते हैं? ये भारत में पाए जाते हैं और नेपाल में। आप जान लीजिए कि एक सींग वाले गैंडे जो है ग्रेट आयर ग्रेट राइनो जो है ये भारत और नेपाल में पाए जाते हैं। भारतीय गैंडों का मुख्य जो शरण स्थली है या इनका जो स्थल है जहाँ ये पाए जाते हैं मुख्य रूप से मानस अभ्यारण्य असम में, काजीरंगा उद्यान असम और जलदापारा अभ्यारण्य पश्चिम बंगाल में राइनोज का संरक्षण किया जाता है। और गैंडा परियोजना 1987 में शुरू किया गया था। अगले प्रोजेक्ट के बारे में जानते हैं। ये है मगरमच्छ संरक्षण, मगरमच्छ संरक्षण परियोजना।
बहुत ध्यान से सुनिएगा, याद भी करते चलिएगा कि ये जीव जंतुओं से संबंधित परियोजनाओं से संबंधित प्रश्न प्राय सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसलिए हमने समाहित रूप से, संकलित रूप से इसको इकट्ठा करने का प्रयास किया है ताकि कोई भी प्रश्न यहाँ से आपका छूटने न पाए। तो याद रखिएगा दोस्तों, मगरमच्छ संरक्षण परियोजना 1975 में शुरू किया गया था और 1975 में मगरमच्छ प्रजनन और प्रबंधन का जो शुरुआत हुआ था, लेकिन ये योजना मुख्य रूप से जो है नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में शुरू की गई थी। अगर जो प्रोजेक्ट की बात करें तो ये 1976 में F A O food and agriculture organisation और यू एन डी पी, याद रखिएगा एफ ए ओ और यू एन डी पी, तो इनके बारे में जान लेते हैं। खाद्य और कृषि संगठन और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, इसके द्वारा मगरमच्छ संरक्षण परियोजना शुरू की गई थी और इसकी शुरुआत भगवतपुर मगरमच्छ परियोजना के द्वारा 1970 के दशक में शुरू की गई। दोस्तों, जो लवण युक्त पानी में रहने वाले मगरमच्छ हैं उनकी सर्वाधिक संख्या भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान ओडिशा में पाई जाती है। और इसी से संबंधित एक अन्य महत्वपूर्ण तथ्य आप सभी के लिए है, केंद्रीय मगरमच्छ प्रजनन और प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान ये हैदराबाद, हैदराबाद तेलंगाना में है। तो इस संस्थान का नाम है केंद्रीय मगरमच्छ प्रजनन और प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान, हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है। ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है, पूछा जा सकता है। अब आइए अगले परियोजना पर चलते हैं। ये है हिम तेंदुआ परियोजना। हिम तेंदुआ जैसा कि नाम से स्पष्ट है, ये हिमालयी क्षेत्रों में ही पाए जाते हैं और इन्हीं के संरक्षण के लिए ये परियोजना संचालित की गई। हिम तेंदुआ परियोजना की शुरुआत 2009 में की गई थी और इसका क्रियान्वयन भारत के हिमालयी राज्य, संघ शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में किया जाता है, क्योंकि यहीं पर हिम तेंदुआ पाए जाते हैं और उनके संरक्षण के लिए ये परियोजना जनवरी 2009 में शुरू की गई थी। अब आइए अगले प्रोजेक्ट पर आते हैं। Project, project great Indian, great Indian bustard. ये दोस्तों मैदानी क्षेत्रों में पाई जाने वाली ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हैं और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को स्थानीय भाषा में गोदावड़ भी कहा जाता है। राजस्थान में इसको एक नाम याद रखिएगा, गोदावड़ कहा जाता है। और इसकी शुरुआत जो है 5 जून 2013 से की गई थी। राजस्थान सरकार ने जैसलमेर से इस प्रोजेक्ट को, इस परियोजना को प्रारंभ किया था। तो याद रखिएगा, प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ये स्थानीय नाम जो इस चिड़िया का है गोदावड़, उसके संरक्षण के लिए शुरू किया गया था 5 जून 2013 से और राजस्थान जो गवर्नमेंट है हमारा उसके द्वारा जैसलमेर से ये योजना शुरू की गई थी। अब आइए जानते हैं दोस्तों लाल पांडा परियोजना के बारे में। महत्वपूर्ण है लाल पांडा। लाल पांडा जो है ये बहुत ही एक तरह से देखा जाए तो संकटग्रस्त जीव है। लाल पांडा परियोजना की शुरुआत उन्नीस सौ छियानवे, नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इसके सहयोग से, कहाँ से, तो आप एक फैक्ट और जान लीजिए, पद्मजा नायडू हिमालयन, हिमालयन जंतु पार्क, पद्मजा, पद्मजा नायडू हिमालयन जंतु पार्क से वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के सहयोग से ये परियोजना लाल पांडा परियोजना शुरू की गई थी। लाल पांडा कहाँ पाए जाते हैं, तो ये पूर्वी हिमालय के पूर्वी हिमालयी क्षेत्रों में जो संबंधित राज्य हैं वहाँ पर लाल पांडा पाए जाते हैं। और भारत में ये सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में पाया जाता है। इसका अन्य नाम रेड कैट बियर और फायरफॉक्स हैं। तो याद रखिएगा लाल पांडा परियोजना उन्नीस सौ छियानवे में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के सहयोग से शुरू की गई थी। ये पूर्वी हिमालयी क्षेत्र में भारत के सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में पाया जाता है। अब आइए लास्ट में जान लेते हैं एक महत्वपूर्ण परियोजना, मणिपुर, मणिपुर थामिन मृग परियोजना। और ये थामिन मृग जो हैं ये मणिपुर में ही पाए जाते हैं। इनका नाम है ब्रो एंटलर्ड डियर प्रोजेक्ट। और इस परियोजना की शुरुआत याद रखिएगा 1977 में ये इसकी शुरुआत मणिपुर से की गई थी। और ये जो मृग है, ये जो डियर है, ये केवल केबुल लामजाओ, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो कि लोकटक झील में स्थित है, आप जानते हैं लोकटक झील मणिपुर, यहीं पर ये केवल पाया जाता है। लोकटक झील में स्थित केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान है और यहीं पर ये मणिपुर थामिन मृग पाया जाता है। इसके संरक्षण के लिए 1977 में मणिपुर थामिन मृग प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि थामिन मृग मणिपुर का राजकीय पशु भी है। तो ये सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो हैं आपके आगामी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इसको बहुत अच्छे से, बहुत ध्यान से तैयार करिएगा और यहाँ से कई प्रश्न बनते हैं।
एक बार फिर से लास्ट में आपकी जानकारी के लिए, आपके रिवीजन के लिए तैयार करा दें कि प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 1973 में, प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे में, माइक जो है हाथियों के अवैध, जो हमारा हाथियों का इलीगल हत्या होती है, अवैध हत्या, उसकी निगरानी से संबंधित माइक परियोजना 2003 में, गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट 2006 में, हांगुल परियोजना ये कश्मीर में जो है जम्मू कश्मीर 1970 में, कस्तूरी मृग परियोजना 1970 के दशक में उत्तराखंड से, कछुआ संरक्षण परियोजना ये भीतरकनिका से 1975 में, गैंडा परियोजना उन्नीस सौ सत्तासी में, मगरमच्छ संरक्षण परियोजना एक तरह से 1975 और 1975 में ये मगरमच्छ प्रजनन और प्रबंधन शुरू हुआ था। ये प्रोजेक्ट एक्चुअली 1976 से शुरू हुआ था। हिम तेंदुआ परियोजना 2009 में, प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ये राजस्थान में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड या गोदावड़ के संरक्षण के लिए 2013 से, लाल पांडा परियोजना उन्नीस सौ छियानवे में भारत के हिमालयी राज्यों सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और पश्चिम बंगाल में उसके संरक्षण के लिए परियोजना उन्नीस सौ छियानवे में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के सहयोग से, और मणिपुर थामिन मृग परियोजना 1977 में मणिपुर में चलाई गई। और इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य ये है कि ये मृग केवल और केवल लोकटक झील मणिपुर में स्थित केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान पर पाया जाता है और ये मणिपुर का राजकीय पशु भी है। तो हमने बहुत ही संक्षेप में जो है पर्यावरण पारिस्थितिकी खंड के अंतर्गत हमने बहुत ही संक्षेप में दोस्तों जीव जंतुओं के संरक्षण से संबंधित जो महत्वपूर्ण परियोजनाएं हैं उनको कवर किया है और ये प्रश्न आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं, आप इनको तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।